सब्सक्राइब कीजिए कुक विद लुबना को और बेल आइकेन को दबाईए ताकि मेरी कोई भी लेटेस्ट वीडियो आपसे मिस ना हो हलो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ मंडी बिर्यानी बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी यह बहुत ही टेस्टी बिर्यानी है और हम जो रेगुलर बिर्यानी बनाते हैं उससे बहुत डिफ्रेंट है और बहुत टेस्टी है इसको आप ज़रूर ट्राइ किजगा आए हम इसके इंग्रीडियन्ट देख लेते हैं मंडी बिर्यानी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक किलो चिकन लिया है और इसके मैंने बड़े पीसेज लिये हैं और इसमें इस तरह के डीप कैशेज लगा दिये हैं जिससे की जो मैरिनेशन का मसाला है वो चिकन में अंदर तक चला जाए और यहाँ पर मैंने विदाउट इसकें चिकन लिया है आप चाहें तो इसमें इसकें के साथ चिकन ले सकते हैं और आप बड़े या छोटे किसी भी तरह के पीस ले लें और यह मंडी बिर्यानी का खास मसाला है इसमें एक टेबिल स्पून जिंजर पाउडर लिया है एक टेबिल स्पून साबुद धनिया लिया है दो टी स्पून काली मिर्च का पाउडर लिया है और दो टी स्पून जीरा लिया है यह चार पीस हैं दो दो इंच के दालचीनी के छे मैंने छोटी लाई ची लिए हैं और दो बड़ी लाई ची लिए हैं 14-15 हम लॉंग का इस्तमाल करेंगे इनका हमें एक पाउडर बना लेना है और यहाँ पर मैंने एक चोथा ही छोटी चपमच सैफ्रॉन लिया है यानि की केसर इसको मैंने वन फूट कप गुनगुने पानी में भीगो कर रख लिया है चार से पांच हरी मिर्श लियें जिसका की मैंने एक पेस्ट बना लिया है दो टेबिल स्पून नीबू का रस लिया है वन थर्ड टी स्पून हल्दी लिये और दो टी स्पून नमक लिया है नमक की क्वेंटिटी आप अपने टेस्ट के हिसाफ से भी ले सकते है वन फूट कप यानि की 50 एमिल के करीब मैं तेल का इस्तमाल करूंगी 500 ग्रैम यहाँ पर बासमती लॉंग रियन राइस लिये है इसको मैंने 20 मिनट पहले भी गो दिया था दो मीडियम साइज की प्यास को मैंने चौपर मेट कट कर लिया है आप चाहें तो आमलेट की प्यास की तरह बारेक काट सकते हैं और दो मीडियम साइज की टमाटर को भी मैंने बारेक काट लिया है चार से पांच हम हरी मिर्श का इस्तमाल करेंगे दस से बारा हम बादाम लेंगे आप यहाँ पर किश मिर्श और काजु का भी इस्तमाल कर सकते हैं एक टेबर स्पूर भर कर हम नमक का इस्तमाल करेंगे दो से तीन पीस देजबत्ते के लेंगे तीन छोटे छोटे पीस दालचीनी के लेंगे चार छोटी लाइची लेंगे एक बड़ी लाइची लेंगे और पांसे छे लॉंग लेंगे एक क्यूब में हाँ पर चिकन स्टॉक का इस्तमाल करूंगी ये ओफिशनल है आपके पास हैं तो एट किरें वरना स्किप करते हैं और ये हम सर्विंग के टाइम चटनी इस्तमाल करेंगे ये खास चटनी ये मंडी बिर्यानी की इसके बगएर मंडी बिर्यानी अधूरी है इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी और 120 ml के करीब हम तेल के इस्तमाल करेंगे आईए देखते हैं हम इसको कैसे बनाएंगे सबसे पहले हम एक ब्लेंडिंग जाल ले लेंगे और मंडी बिर्यानी बनाने के लिए जो हमने खास मसाली लिये हैं इसमें ट्रांसफर कर देंगे और इसका एक फाइन पाउडर बना लेंगे ये देखिए इस तरह से हमने मंडी बिर्यानी के जो खास मसाली लिये थे उसका एक फाइन पाउडर बना लिया है अब हम एक बाउल लेंगे और इसमें हमने जो मंडी ब्रियानी का मसाला बनाया है इसका हम दो हिस्सा इसमें डाल देंगे एक हिस्सा हम बचा लेंगे जो कि हम चावलों में इस्तमाल करेंगे ये देखे इस तरह से मैंने एक हिस्सा बचा लिया है साथी में हम इस बावल में हल्दी डालेंगे नमक डालेंगे नीबू का रस्ट डालेंगे हरी में इसका पेस्ट डालेंगे और इसमें से हम इसका आधा हैसर डालेंगे यानि कि केसर का आधा हैसर हम इसमें डालेंगे आधे बचा लेंगे जो कि हम चावलू में इस्तमाल करें मैं अब लिए अप मसाले को इस तरह से हर पीस पर रप करेंगे अच्छे से रप करेंगे जो इसके डीप गैशे हैं मसाला उसके अंधर चला जाए और इसी तरह से हम बागी के सब इसे पर यह मसाला रप कर लेंगे इस तरह से ये देखिए चिकन के हर पीस पर हमने मसाले को अच्छे से कोट कर दिया अब हम इसको तीन से चार घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए रख देंगे अगर आपके पास टाइम की शॉर्टेज है तो आप एक घंटे भी रख सकते हैं अब हम चिकन को स्टीम करने की तैयारी करेंगे इसके लिए हम एक बड़ा वैसे लेंगे और इसमें चार कप के करीब पानी को उबालेंगे यानि की 800 म.L के करीब हम पानी उबालेंगे और जब पानी में गुबाल आ जाएगी तो इसके उपर हम इस तरह की एक छनी रख देंगे और एक-एक करके हम इसमें अपने चिकन के पीसे रख देंगे हमें यहाँ पर चिकन को स्टीम करना है और इस तरह से पकाना है कि यह कंप्लीटली कुक हो जाए तो इस प्रोसेस में 35-40 मिनट लगेंगे अब हम इसको एक लिट से ढग देंगे और गैस की फ्लेम को low to medium कर देंगे और हम इसको जब तक कि कुक करेंगे जब तक कि हमारा चिकन अच्छे से स्टीम होकर कुक नहीं हो जाता है तो 35-40 मिनट आप इसको low to medium फ्लेम पर ही पकाएं मैं आपको दिखा दूँ low to medium फ्लेम पर इसमें कितनी अच्छी भाव बन गई है तो इसमें चिकन जो है बहुत आराम से कुक होगा हम बीच में एक बार चिकन की साइट्स को चेंज कर देंगे यानि कि हम इसको पलट देंगे जैसे कि हमारा जो चिकन है वो दूसरी साइट से भी अच्छे से स्टीम होकर कोक हो जाएगा आप यहां पर जो आपने नीचे पानी लिया है वो बीच बीच में एक बार चेक करते रहेगा कहीं ऐसा ना हो कि पानी कंपलेटली सूख जाए और आपका वैसल खाली हो जाए वैसे सूखेगा नहीं लेकिन फिर भी चेक करना बेटर है अभी हम इसको दूसरी साइट से भी कुक कर लिना है तो करीब 40 मिनट मैंने इसको लोड ओव मीडियम फ्लेम पर पकाया है और हमारा चिकन जो है वो गल जुका है तो यह देखिए मैं आपको चेक करके दिखाती हूं अब हम अपने चिकन को फ्राइ करेंगे को इसके लिए हम एक पैंन में तो टेशल कर लेंगे 2-3 मिनट के बाद जब इसमें थोड़े से मार्ग्स आ जाएंगे एक साइट पर तब हम इसकी साइट को चेंज करेंगे और दूसरी साइट से भी हम इसे फ्राय करेंगे हमें इस तरह से इसे फ्राय करना है कि इसमें गोल्डन मार्ग्स आ जाएं तो आप देख सकते हैं चार से पांच मिनट मैंने इसको उलट पलट कर हर तरफ से फ्राइ किया और इसके हर पीस पर इस तरह के मार्स आ गए हमें यही मार्स चाहिए है अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे एक साइड में रख देंगे अब हम एक वैसे लेंगे जिसमें की हमें बिर्यानी बनानी है उसमें हम तेल को करम कर लेंगे और जब तेल कर देगा तो बारदाम को हम इसमें कुछ सेकेंड के लिए फ्राय कर लेंगे और निकाल लेंगे बाहर और अब उसी तेल में हम सभी साबुत करा मसाले डाल देंगे और इनको कुछ सेकंट के लिए सौटे कर लेंगे ताकि इनकी खुश्बू तेल में रिलीस हो जाए और अब हम इसमें बारी कटेवी प्यास डाल देंगे और इसको लाइट पिंक होने तक फ्राय करेंगे साथ में हम इसमें हरी मिर्च भी डाल देंगे ये देखिए हमने प्यास को बिलकुल लाइट पिंक होने तक फ्राय किया हमें से ज़ादा इसको डार्क नहीं करना है अब हम इसमें बारे कटे वे टमाटर डाल देंगे और साथ में हमने मंडी विर्यानी का जो मसाला बचा लिया था एक हिस्सा वो भी हम इसमें डाल देंगे और साथ में डाल देंगे चिकन स्टॉक, यह ऑप्षिनल है, है तो डालिए परना इसकेप करती जैए और नमक डालेंगे और टमाट्रों को सॉफ्ट होने तक फ्राय कर लिए ये देखिए टमाट्रों को हमने सॉफ्ट होने तक फ्राय कर लिया है अब हम इसमें चावल डाल देंगे और अब हम इसमें वो स्टाउक डालेंगे जिस पानी में हमने चेकिन को स्टीम किया था उसके नीचे जो स्टाक बन गया था पानी का वो इसमें डालेंगे ये बहुत ही इंपोर्टन्ट स्टाउक है आप इसको बिल्कुल भी वैस्ट नहीं कीज़गाई इसी के सारे पानी और एक्स्ट्राइट कर रही हूं, अब हम इसमें एक उबालाने देंगे, तो ये देखिए पानी में एक उबाला गई है, अब हम कैस की फिलिम को लो कर देंगे, और इसको हम एक लेट से ठक देंगे, और ठक कर छे से साथ मिनट लो फिलिम पर हम इसको कोप करेंगे, औ हम चावलों को एक बार ऊपर नीचे कर लेंगे और अब हम इसके नीचे कोई भी हरीवोटम दवा या फिर इस तरह की नेट की कोई जाली लगा देंगे 2 मिनट के लिए गैसी फ्लिम को हाई रכेंगे ताकि जाली गरम हो जाए फिर गैसी फ्लिम को लो प्रिवल दे गे को लिए 25-20 मृट लेंगे 15 मृट लो फ्लिम पर दम कर लिया है हमारे चावल तयार हो गये एक बार हम चावलो को उपर नीचे कर देंगे जिससे कि हमारे चावल खिले के लिए रहेंगे और अब हम यहाँ पर अपने फ्राय किये वे चिकन के पीसेस रख देंगे अब हम इसको स्मोकी फ्लेवर देंगे इसके लिए हम इसके बीच में एक स्ट्रील की कटूरी रखेंगे और एक जलावा कोईला हम इसके बीच में रख देंगे और उपर से हम इसमें एक टेपले स्पून तेल डाल देंगे और इसको फॉरान एक लिट से ठाक देंगे और तीन से चार मिनट के लिए हम इसको स्मोक में रहने देंगे उसके बाद हम इसको चेक करेंगे तीन से चार मिनट हमने इसको स्मोक कर लिया अब हम इसके बीच में से ये स्टिली कटोरी निकाल देंगे और हमारी बिर्यानी बन कर तयार है अब हम अपनी बिर्यानी को सर्फ कर लेते हैं ये देखिए हमारी एकदम डिलिशिस और यमी मंडी बिर्यानी बन कर तयार है अब हम इसके उपर चिकन के पेसेस रख देंगे साथ में हम इसमें जो हमने बादाम फ्राइ किये थे वो डाल देंगे और सर्फ करेंगे इसको मंडी पिर्यानी की चटनी के साथ इस तरह से तो जरूर इस मैथड़ से आप मंडी पिर्यानी की रेसेपी को बनाईए यह बहुत ही टेस्टी बनती है और आप इसको इसकी चटनी के साथ सर्फ किजे और हमेशा की तरह मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी अगर आपको आज की मेरी रेसेपी अच्छी लगिए तो मेरे चैनल को वन टाइम सबस्क्राइब करना ना भूलें और इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें थैंक यू